iPhone 16 Pro use करते हुए मुझे ऑलमोस्ट 20 दिन हो चुके हैं एंड हमने इसकी टेस्टिंग अलग अलग फोन्स के साथ करके देखी है। तो फाइनली समय आ चुका है इस फोन को review करने का। अब इस वीडियो में मैं स्पेक्स की कोई भी बात नहीं करने वाला हूं। अगर आपको iPhone 15 Pro और 16 Pro में क्या डिफरेंस है वो देखना है, ऊपर आई बटन में क्लिक करके वो कंपेरिजन देख लेना। मैंने उस पर इन डेप्थ में इन दोनों ही फोन्स को कंपेयर किया है। इस फोन के साथ काफी सारी चीजें हैं जो कि मुझे बहुत पसंद आई और कुछ एक चीजें हैं जिन्होंने मुझे डिसअपॉइंट भी किया। सब बात करेंगे इस वीडियो में, तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले चीज डिजाइन। अब यहाँ पे डिजाइन के मामले में कोई भी चेंज नहीं है। यहाँ पे भाई सेम टू सेम वही आपको डिजाइन मिल रहा है जो कि 15 Pro में मिलता था। बस यहाँ पे इन्होंने जो टाइटेनियम फ्रेम है वहां पे आपको हल्का सा पॉलिश्ड, मतलब हल्की सी शाइनियर पॉलिश प्रोवाइड करी है। इसको आप ग्लॉसी नहीं बोल सकते because glossy 13 Pro 14 Pro series में आता था। ये काइंड ऑफ मैट ही है लेकिन हल्का सा शाइनियर बेस पे, जिसकी वजह से यहाँ पे स्मजेस बहुत ज्यादा आते हैं। मैं बता रहा हूँ आप इस फोन को बिना कवर के यूज कर ही नहीं सकते क्योंकि इतने ज्यादा स्मजेस आ जाते हैं इसके अंदर, जो कि आपका शाइनियर पॉलिश को एकदम खराब सा कर देते हैं, which is kind of disappointing. बाकी इन्होंने सेरामिक शील्ड को और भी ज्यादा टफ कर दिया है, जिसकी वजह से ये थोड़ी सी और ज्यादा स्क्रैच अट्रैक्शन बन चुकी है। I hope यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये है iPhone 16 Pro Max और ये माइनर स्क्रैचेस की दुकान बन चुका है। तो भाई 16 सीरीज लेने के बाद सबसे पहला काम स्क्रीन गार्ड लगवा लेना। अब इस फोन की मुझे सबसे बेस्ट चीज जो लगी वो है इसका साइज। यहाँ पे इस फोन का साइज जो है ना ये और भी थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है। इवन 15 Pro के कंपेरिजन में ये थोड़ा सा ज्यादा टॉलर है, जिसकी वजह से आपको Display साइज भी बड़ा मिल रहा है। अब मुझे लगता है ना कि ये एकदम परफेक्ट साइज है। iPhone 15 Pro और 16 Pro इन दोनों ही फोन्स को आप साइड बाय साइड पकड़ोगे तब आपको डेफिनेटली ये रियलाइज होगा कि हाँ iPhone 16 Pro का साइज काफी अमेजिंग है। मतलब कि भाई हाथ में पकड़ो एकदम कॉम्पैक्ट फील आती है। अब जैसे अगर मैं इसको पिक्सल से कंपेयर करूं तो पिक्सल थोड़ा सा बड़ा फील होता है, लेकिन वहीं 16 Pro का जो साइज है ये मैं बोलूंगा एकदम परफेक्ट है। और साइज परफेक्ट होने के अलावा यहाँ पे जो इन्होंने बेजल्स प्रोवाइड करी हैं, मतलब कि भाई इतनी पतली पतली बेजल्स हैं जिसकी वजह से Display और भी ज्यादा बड़ा लगता है। स्पेशली अगर आप इसको नेक्स्ट टू 15 Pro रख के देखोगे भाई इसका Display काफी बड़ा लगता है, जो कि मुझे इस फोन की वन ऑफ the best चीज लगी। अब अगर इस फोन के परफॉर्मेंस की बात करूं तो वहां पे कोई डाउट नहीं है, ये टॉप नॉच है। A18 Pro chipset बहुत ही खतरनाक है एंड जिस लेवल की ये परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है वो बहुत ही कमाल की है। यहाँ पे मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, बहुत ही कमाल के स्कोर्स प्रोवाइड करता है। ऑल्सो अगर आप इसके अंदर गेमिंग भी करना चाहते हो 120 FPS तक की सेटिंग्स मिल जाती हैं एंड ये कंसिस्टेंट FPS provide करता है। इवन अगर आप बहुत ज्यादा हार्डकोर गेमर भी हो, 120 FPS पे लगातार गेमिंग भी करना चाहते हो तो भी ये ड्रॉप करके कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशंस में भी सिर्फ 110 FPS तक आ पाता है और उसके बाद वापस ये जंप कर जाता है 120 FPS पे, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही कमाल की बात हो जाती है। तो इसके अंदर परफॉर्मेंस आपको नेक्स्ट लेवल मिलने वाली है। यहां तक कि जो रे ट्रेसिंग है वो भी आपको इसके अंदर बहुत ही इंप्रूव्ड मिल रही है। 15 Pro के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट 2x।
बेटर मिल रही है, जो कि एक बहुत कमाल की बात हो जाती है। अगर आप रेसिडेंट इवल जैसे ट्रिपल ए गेम्स इस फोन के अंदर खेलना चाहते हो, भाई परफेक्ट है, आराम से ये सारी चीजें झेल जाता है। अब यहाँ पे मैं एक चीज पॉइंट आउट करना चाहूंगा, भाई ये फोन स्टार्टिंग में काफी हीट हो रहा था। जब हमने इसका कैमरा टेस्ट किया था, ये फोन हीटिंग मशीन बन चुका था। इवन इसको हाथ में पकड़ना तक हमारे लिए मुश्किल हो रहा था, ये इतना ज्यादा हीट हो रहा था। और जबकि हमारे पास दूसरे जो फोन थे iPhone 16, iPhone 15 Pro, ये भाई शांति से बैठे हुए थे, इनमें कोई भी हीटिंग नहीं थी। ये पता नहीं क्यों इतना ज्यादा हीट हो रहा था। लेकिन Apple ने रिसेंटली एक अपडेट रिलीज किया है, जिसके बाद जब भी वो मैक्रो में शिफ्ट करते रहे उसके बाद नॉर्मल आओ तो वहां पे कैमरा स्टक हो जा रहा था। इसके अलावा टच इश्यूज हो रहे थे, हीटिंग इश्यूज हो रहे थे, ये सारी चीजें फिक्स कर दी हैं Apple ने, जो कि काफी अच्छी बात है, क्योंकि लास्ट ईयर 15 Pro की हीटिंग बहुत सारे अपडेट्स के बाद भी फिक्स नहीं हुई थी, ये इन्होंने बहुत जल्दी फिक्स कर दी है, जो कि काफी बड़ा रिलीफ है। फिलहाल इस फोन के अंदर मुझे कोई भी ऐसे बग्स वगैरह फील नहीं हुए। इवन मैंने काफी रिव्यूज भी देखे, काफी लोग इसमें बता भी रहे हैं कि बग्स हैं, लेकिन मेरे इस यूनिट में कोई भी बग नहीं है, बहुत ही फ्लुएंटली काम कर रहा है, तो मुझे तो कोई भी कंप्लेन नहीं है इससे। अब जहां पे कंप्लेन है वो है इसका Apple इंटेलिजेंस। देखो जब इन्होंने iPhone 16 सीरीज को अनवील किया, इन्होंने एआई एआई Apple इंटेलिजेंस की इतनी सारी बात करी, लेकिन वो जो फीचर्स हैं ये हमारे iPhone 16 Pro सीरीज में है ही नहीं। मतलब 16 Pro क्या, iPhone 16 की किसी भी सीरीज में नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ी डिसअपॉइंट करने वाली बात हो जाती है। हालांकि Apple इंटेलिजेंस की ये फीचर्स बहुत जल्दी रोल आउट होना चालू हो जाएंगे, लेकिन वो यूएस इंग्लिश के लिए है। अगर मैं इंडियन इंग्लिश की बात करूं तो वो आपको 2025 तक देखने को मिलेंगे, और वो भी धीरे धीरे करके एक एक फीचर करके वो रोल आउट करेंगे। मे बी जब तक Apple इंटेलिजेंस के पूरे फीचर्स आपको इस डिवाइस के अंदर देखने को मिलेंगे, तब तक शायद iPhone 17 Pro आ चुका होगा। और ये लिटरली सबसे बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है इस साल के 16 Pro सीरीज खरीदने का। अब अगर Apple इंटेलिजेंस की बात हो रही है तो अब बात कर लेते हैं इसके एक्स्ट्रा इस बटन के बारे में, यानी कि कैमरा कंट्रोल बटन। अब देखो ये बटन जो है ना, ये वैसे तो आप देखोगे तो काफी यूजफुल है एंड सबसे बेस्ट यूज है इसका इंस्टेंट कैमरा ओपन करने का। ये जो बटन है ये डेडिकेटेड है, डायरेक्ट आपने इसको टैप किया कैमरा ओपन हो जाता है, अच्छी बात है। एक बार टैप करते हो फोटो क्लिक हो जाता है, अच्छी बात है। टैप एंड होल्ड करते हो वीडियो बनना स्टार्ट हो जाता है, ये भी एक अच्छी बात है। लेकिन जैसे इसको छोड़ोगे वीडियो रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है। तो बाय एनी चांस इसमें लंबे वीडियोस रिकॉर्ड करने हो तो भाई इसको पकड़ के खड़े रहो। ये थोड़ा सा डाउन साइड लगा, मे बी शायद इसको Apple फिक्स कर दे। अब बात करूं इस बटन की तो ये बटन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, यानी कि जब भी आप इस बटन को ऑपरेट करना चाहते हो पहले तो आप इसको धीरे से टैप करो, क्योंकि अगर जोर से करोगे तो फोटो क्लिक हो जाता है। धीरे से टैप करके फिर अगर आपको मेन्यू ओपन करना हो तो टैप करते हुए डबल टैप करो, तब जाके ये मेन्यू का ऑप्शन खुलता है। अब इसके बाद आप अपनी फेवरेट सेटिंग सेलेक्ट करो, सेलेक्ट करने के बाद फिर से हल्के से उसके ऊपर टैप करो। अब यहां से आप स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन करके जूम या फिर कोई भी चीज आप एक्सेस कर सकते हो। तो ये जो इतना बड़ा मेथड है ये मुझे थोड़ा सा लेंदी लगता है एज कंपेयर टू जस्ट इस स्वाइप अप के। भाई यहाँ पे ये सारे के सारे ऑप्शंस ना यहाँ अवेलेबल हैं, जो कि आपको इसको टैप फिर डबल टैप और इधर उधर स्वाइप करके देखने को मिलते हैं। तो भाई ये बहुत ज्यादा ईजी है। हाँ, यहाँ पे एक चीज कर सकते हैं कि आपकी जो फेवरेट सेटिंग हो, बाय एनी चांस आप जूम करना चाहते हो तो वो जूम आप यहाँ पे पहले से असाइन कर सकते हो, और अब जब भी आप इसके ऊपर टैप एंड होल्ड करोगे ये डायरेक्ट जूम करेगा। तो ये एक एडवांटेज जरूर से हो जाता है। लेकिन यहाँ मैं फिर से बोलूंगा, ऐसे जूम करना भाई बहुत ही ज्यादा कन्वीनियंट है एज कंपेयर टू इस तरीके से। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा ऐसी फीलिंग प्रोवाइड करता है कि यार ये नॉर्मल सी प्रोसेस को थोड़ा सा और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर रहा है। हाउएवर जितने प्रोफेशनल्स हैं मे बी शायद उनके काम आ सकता है ये फीचर, लेकिन यहाँ पे मुझे इंतजार है apple इंटेलिजेंस का, क्योंकि इन्होंने अपने इवेंट में बताया था आप apple इंटेलिजेंस का यूज डायरेक्ट इस बटन से कर सकते हो। बाय एनी चांस कोई रेस्टोरेंट है या फिर कोई शो है जिसका रिमाइंडर आप डायरेक्ट अपने फोन में चाहते हो, सिंपली इस कैमरा कंट्रोल बटन को क्लिक करो और जो भी ऑब्जेक्ट आपके सामने है उसकी पूरी डिटेल्स इस पे आ जाएगी। apple इंटेलिजेंस का यूज करके वो डायरेक्ट आपके रिमाइंडर्स में चला जाएगा। इवन कोई पेट है, कोई बाइक है, इसको अगर आपको आइडेंटिफाई करना हो डायरेक्ट आप सिर्फ इस एक बटन से कर सकते हो। ये काफी काफी गूगल LENS के जैसा है, लेकिन क्योंकि इसमें apple इंटेलिजेंस का इंटीग्रेशन है तो ये आपके फोन के साथ कंप्लीटली इंटीग्रेट हो जाता है, जो कि डेफिनेटली यूज करने लायक चीज होगी जब भी वो आएगी। तो फिलहाल तो ये सारे फीचर्स नहीं है इसके अंदर, तो जब आएंगे तब हम उनको टेस्ट करेंगे। फिलहाल तो इसके मैं थोड़े से माइनस पॉइंट्स गिनवा देता हूं। पहली चीज, एक्सीडेंटल टचेस बहुत ज्यादा होते हैं। मतलब कि अगर आपने फोन इस तरीके से पकड़ा हुआ है भाई, कब वहां पे आपका फोटो क्लिक हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा कि यार बाद में आप गैलरी में चेक करोगे यार ये तो फोटो क्लिक हो गया है। हालांकि इसको आप सेटिंग्स में डबल टैप करके भी कर सकते हो, जिससे वो प्रॉब्लम थोड़ी बहुत सॉल्व हो सकती है। अब दूसरी चीज ये है कि अगर आप कोई ऐसा केस यूज करते हो, क्योंकि आप डिफरेंट डिफरेंट केसेस यूज करते हैं, बाय एनी चांस ये बटन प्रेस एंड होल्ड हो चुका है तो भाई यहाँ पे टच जो है वो आपका काम करना बंद कर देगा। जब आप इसको छोड़ोगे कैमरा ओपन हो गया, हाँ अब आप अपना टच आराम से यूज कर सकते हो, लेकिन जब भी ये प्रेस एंड होल्ड हो जाता है आपका टच काम नहीं करता। इवन अगर आप सेटिंग्स में जाके इस कैमरा कंट्रोल को बंद भी कर देते हो उसके बाद भी ये प्रॉब्लम आती है। Now let's talk about battery. और भाई बैटरी इसकी एक ऐसी चीज है जो कि मैसिवली इंप्रूव करी गई है। मतलब कि भाई मुझे यकीन नहीं हुआ कि ये फोन मुझे इतना स्क्रीन ऑन टाइम प्रोवाइड कर रहा है। भाई अगर इस फोन को मैं थोड़ा सा हैवी यूज कर लेता हूं तो भी ये मुझे छह घंटे के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम देता है। और अगर मैं सिर्फ कंटेंट वॉचिंग कर रहा हूं, ज्यादा कुछ ऐसा मेरा हैवी यूसेज नहीं है, अगर नेटवर्क कनेक्टिविटी नहीं है, क्योंकि इस दिन मैं मैक्सिमम टाइम फ्लाइट पे ही था, भाई यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइम एक बार देखो, नौ घंटे छत्तीस मिनट का स्क्रीन ऑन टाइम प्रोवाइड किया है इसने। हालांकि यहाँ पे मेरा मोबाइल डेटा बिल्कुल बंद था तो उस वजह से मुझे इतना ज्यादा बैटरी बैकअप मिला है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो भाई, यहाँ पे भी एट आवर्स फिफ्टी फोर मिनट्स, यहाँ पे six hours twelve minutes, five hours fifty eight minutes, मतलब कि भाई मिनिमम इसने मुझे छह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम प्रोवाइड किया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात हो जाती है एक कॉम्पैक्ट साइज फोन के लिए, जो कि 120 हर्ट्ज पे चलता हो। भाई आईफोन 16 प्रोवाइड करता है अच्छे बैटरी बैकअप, समझ सकते हैं 60 हर्ट्ज का Display है, इतना ज्यादा बैटरी कंजप्शन ही नहीं है उसमें, लेकिन ये 120 हर्ट्ज होने के बाद इतना बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर रहा है, बहुत कमाल की बात हो जाती है ये। सीरियसली इसकी दो चीजों से मैं बहुत ज्यादा इंप्रेस्ड हूं, एक इसकी बैटरी लाइफ, दूसरा इसका स्क्रीन साइज। ये दोनों चीजें apple ने बहुत कमाल तरीके से इंप्रूव करी है इस फोन के अंदर। चलो बात कर लेते हैं कैमरास की। एंड कैमरास में एक चीज ने मुझे बहुत ही ज्यादा इंप्रेस किया, वो है 5x telephoto LENS. अब भाई ये 5x telephoto LENS इससे पहले इन्होंने सिर्फ प्रो मैक्स वेरिएंट में दिया था, यानी कि 15 प्रो मैक्स में मिलता था। अगर आप 15 pro खरीदते हो तो वहां पे 3x LENS मिलता था, जो कि काइंड ऑफ डिसअपॉइंटिंग था, लेकिन इस चीज को फिक्स कर दिया है 16 pro के अंदर। यहाँ पे आपको 5x telephoto LENS मिलता है और भाई इसका आउटपुट जबरदस्त आता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इंप्रूवमेंट्स की तो भाई मुझे कुछ इतना खास इंप्रूवमेंट नहीं फील हुआ। चाहे आप इसके 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल LENS ले लो, वहां पे भी हमने कंपेयर किया था 15 प्रो को 16 प्रो से, तो भी मुझे कुछ थोड़े बहुत डिफरेंसेस फील हुए। इवन ज्यादा better dynamic range iPhone 15 pro capture कर रहा था। इसका पूरा एक डिटेल वीडियो हमने बनाया था 15 प्रो वर्सेस 16 प्रो का, जो कि आप इधर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो। बाकी 120 एफपीएस पे 4K में स्लो मोशन रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि एक अच्छा फीचर हो जाता है। अब यहाँ पे मुझे जिस चीज ने इंप्रेस किया वो था इसका फोटोग्राफिक स्टाइल्स। भाई इसका फोटोग्राफिक स्टाइल्स डेफिनेटली बहुत ही कमाल का है, बहुत इजी टू यूज है। सिंपली अपना फेवरेट स्टाइल सेलेक्ट करो एंड यहाँ पे नीचे आपको एक जॉयस्टिक सी दिखती है, सिर्फ उसको वहां इधर उधर मूव करने से पूरे फोटो का टेक्सचर, एक्सपोजर, हाईलाइट्स, शेडोज सब कुछ एक छोटी सी जॉयस्टिक से आप कंट्रोल कर सकते हो। बहुत ही कमाल का फीचर। इसके अलावा जो ऑडियो मिक्स का फीचर है वो मेरा one of the favourite feature हो जाता है, जिसका सैंपल मैं बहुत बार दिखा चुका हूं। चलो एक बार और दिखा देता हूं, यहाँ पे आप देख सकते हो।
ये वीडियो रिकॉर्ड हुआ है iPhone 16 Pro के अंदर एंड iPhone 16 सीरीज के अंदर आपको एक बहुत ही कमाल का फीचर मिल जाता है। जैसे ही आप इस वीडियो के एडिट पे क्लिक करते हो आपके पास ऑडियो मिक्स का एक ऑप्शन आता है। अगर आप इन फ्रेम के ऊपर क्लिक करते हो तो जो भी बंदा फ्रेम में है उसकी वॉल्यूम आएगी, उसके अलावा जो भी सराउंड साउंड है वो कैंसिल हो जाता है। इसके अलावा स्टूडियो का ऑप्शन मिलता है जहां पे आपको पॉडकास्ट लेवल का ऑडियो मिलता है एंड ऑल्सो सिनेमैटिक का फीचर मिल जाता है जिसमें ये सराउंड साउंड कैप्चर करता है।
बहुत ही नेक्स्ट लेवल काम करता है ये। अब यार सबसे मेन चीज जिसने मुझे एकदम शॉक पे डाल दिया कि यार इन्होंने ये कैसे कर दिया, iPhone 15 Pro लॉन्च हुआ था एक लाख पैंतीस हजार रुपए का और iPhone 16 Pro लॉन्च हुआ है एक लाख उन्नीस हजार नौ सौ रुपए का। यानी कि भाई इन्होंने पंद्रह हजार रुपए से कम कर दिया है प्रो सीरीज का प्राइस। iPhone 16 Pro आपको पंद्रह हजार कम में मिलता है और उसके बाद बैंक डिस्काउंट अलग, तो ये अराउंड एक लाख पंद्रह हजार रुपए के आसपास आपको मिल जाएगा बैंक डिस्काउंट के साथ। मेरे हिसाब से ये बहुत ही कमाल की बात हो जाती है। काफी अच्छा डिसीजन था ये apple का। यूजुअली apple ऐसा करता नहीं है। तो यहाँ पे अब मैं अपना कंक्लूजन देना चाहूंगा। देखो यार, मैं हमेशा अपने रिव्यूज में आपको बोलता हूं आपको अपना फोन एटलीस्ट दो सालों में या फिर तीन सालों में चेंज करना चाहिए। तो देखो अगर आपने iPhone 15 Pro खरीदा हुआ है पहले से, भाई 16 Pro में आने की कोई जरूरत नहीं है। थोड़े बहुत अपग्रेड्स हैं लेकिन ओवरऑल आपको लॉस ही होगा, तो उससे अच्छा है wait for 17 Pro। And yes, iPhone 15 Pro के अंदर ऑलरेडी apple इंटेलिजेंस वाले फीचर्स भी मिलेंगे एंड उस फोन में कुछ भी कमी नहीं है जो कि ये आपको फुलफिल करके दे रहा है। ये फोन एज एन अपडेट एक परफेक्ट फोन हो जाता है मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे आपको बिगर Display मिल रहा है and compact phone factor, bigger battery मिल रही है, अपग्रेडेड चिपसेट मिल रहा है, 5x टेलीफोटो LENS मिल रहा है, जो कि मेरे हिसाब से एक बिग थम्स अप हो जाता है। अब मैं ये फोन रिकमेंड करना चाहूंगा अगर आप इससे पहले के फोन यूज कर रहे हो, अगर आपने iPhone 14 Pro परचेस किया था या फिर नॉन प्रो सीरीज यूज कर रहे हो, तब अगर आप iPhone 16 Pro की तरफ जाओगे, ये एक proper value for money smartphone हो जाता है मेरे हिसाब से। तो भाई अगर एक लाइन में आपको iPhone 16 Pro का review दे दूं तो मैं बोलूंगा the best compact flagship smartphone ever. यही था आज का हमारा वीडियो। आई होप वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना, क्या क्या करना है सब आपको पता है, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि नेक्स्ट review की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।